हाय बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो बच्चों कल के वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन का है ना दो नंबर एग्जाम्पल तक पढ़ चुके थे। मतलब एग्जाम्पल नंबर दो तक हम लोग सोल्व कर चुके थे, जिसमें हम लोग निकाले थे Adjoint ऑफ ए। क्या निकाले थे? Adjoint ऑफ ए निकाले थे, है ना। क्या निकाले थे? Adjoint ऑफ ए निकाले थे क्या। और उसका हम लोग बहुत सारा ट्रिक है ना, बहुत सारा ट्रिक पढ़े थे उसमें, और उसमें हम लोग है ना बहुत सारा मेथड भी पढ़े थे। तो बच्चों आज के वीडियो में हम लोग ए Inverse निकालने के लिए सीखेंगे, है ना। ए Inverse जो आप लोग को हम पहले वाले क्लास में भी बता चुके हैं, है ना, कॉन्सेप्ट क्लास में भी बता चुके हैं ए Inverse निकालने के लिए, है ना। ए Inverse निकालने के लिए हम आप लोग को पहले भी बता चुके हैं। तो ए Inverse निकालने का भी है ना बहुत सारा मेथड है, तो इसको भी हम लोग आज के वीडियो में सीखेंगे, है ना। इसको भी हम लोग आज के वीडियो में सीखेंगे ए Inverse निकालने का शॉर्टकट मेथड। तो आप लोग जो है है ना पूरा वीडियो को देखते रहिए, है ना। आप लोग पूरा वीडियो को देखते रहिए। आप लोग को हम आज ए Inverse निकालने का बहुत सारा शॉर्टकट मेथड बताएंगे, है ना, बहुत सारा ट्रिक बताएंगे ए Inverse निकालने के लिए। और ए Inverse आपके एग्जाम में हमेशा आता है, है ना। बिहार बोर्ड के एग्जाम में ए Inverse निकालने के लिए है ना बराबर पूछा जाता है, है ना, बराबर ए Inverse निकालने के लिए पूछा जाता है। इसलिए आप लोग को ए Inverse निकालने के लिए है ना बहुत ही अच्छी तरह से सीखना होगा, ठीक है। और इसका बहुत ही सरल तरीका सीखना होगा, क्योंकि ए Inverse निकालते समय है ना बहुत सारे गलती भी हो जाती है, ठीक है। तो चलिए बच्चों हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों नीचे एक रेड कलर का बटन होगा, उसे जरूर से जरूर दबाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों घंटा बटन जरूर से जरूर दबा दीजिए, क्योंकि मैं जब भी अपने चैनल पे वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। और दोस्तों हो सके तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। तो बच्चों आज का हमारा सबसे पहला एग्जाम्पल है ना, आज का हमारा सबसे पहला एग्जाम्पल है है ना। एग्जाम्पल नंबर तीन आप लोग डिस्प्ले पे देख सकते हैं, है ना, आप लोग डिस्प्ले पे देख सकते हैं एग्जाम्पल नंबर तीन को लिखा हुआ है निम्नलिखित आव्यूह का प्रतिलोम निकालें, है ना, निम्नलिखित आव्यूह का प्रतिलोम निकालें, ठीक है। ये जो एग्जाम्पल है, है ना, ये जो एग्जाम्पल है वो आपके बुक का, है ना, आपके बुक का, है ना, आपके बुक का एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन का प्रश्न संख्या तीन के जैसा है, है ना। एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन का प्रश्न संख्या तीन के जैसा है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग, है ना, एग्जाम्पल नंबर तीन में जितना भी प्रश्न दिया हुआ है उसको लिख लेते हैं, ठीक है। तो ये है हमारा एग्जाम्पल नंबर तीन, है ना, ये है हमारा एग्जाम्पल नंबर तीन। इसमें हमको निकालना है प्रतिलोम। क्या निकालना है? प्रतिलोम, यानी व्युत्क्रम, मतलब Inverse. क्या निकालना है? Inverse, जो आपके एग्जाम में हमेशा आता है, है ना। एक Inverse वाला क्वेश्चन, है ना, एक Inverse वाला प्रश्न आपके एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान से समझिए, है ना, इसको आप लोग ध्यान से समझिए, है ना। इसमें हमको प्रत्येक का निकालना है क्या चीज? ए Inverse, है ना, ए Inverse मतलब प्रतिलोम निकालना है। क्या निकालना है? प्रतिलोम निकालना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला हम, है ना, एक नंबर बनाते हैं, है ना, पहला नंबर, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर तीन का पहला नंबर, है ना, एग्जाम्पल नंबर तीन का पहला नंबर हम बनाते हैं। देखिए ध्यान से, तो इसको मान लेते हैं, माना कि माना कि ए बराबर, देखिए ध्यान से, माना कि ए बराबर two three four five, two three four five, तो A inverse equal to what, A inverse equal to what, ठीक है, A inverse equal to what. तो ए Inverse निकालने के लिए, है ना, ए Inverse निकालने के लिए सबसे पहले हमको यह जांच करना होता है, है ना, यह जांच करना होता है कि इस आव्यूह का, है ना, इस आव्यूह का प्रतिलोम निकलेगा या नहीं निकलेगा, है ना, इस आव्यूह का प्रतिलोम निकलेगा या नहीं निकलेगा, है ना।
इस आव्यूह का प्रतिलोम निकलेगा या नहीं निकलेगा, ये हमको जांच करना होता है। तो इसके लिए हम लोग निकालते हैं सारणिक ए। क्या निकालते हैं? सारणिक ए, है ना। आव्यूह का प्रतिलोम निकलेगा कि नहीं निकलेगा, है ना, इसको जांच करने के लिए हम लोग इस आव्यूह का निकालते हैं सारणिक। क्या निकालते हैं? सारणिक। अगर इसका सारणिक शून्य नहीं आता है, है ना, अगर इसका सारणिक शून्य नहीं आता है तो इसका प्रतिलोम निकलेगा, है ना, इसका प्रतिलोम निकलेगा। और यदि इसका सारणिक शून्य आ जाता है, है ना, इसका सारणिक शून्य आ जाता है, है ना, इसका सारणिक शून्य आ जाता है तो इसका प्रतिलोम नहीं निकलेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये जांच करते हैं। ठीक है, तो देखिए ध्यान से, तो सबसे पहले हमको निकालना है सारणिक ए। देखिए ध्यान से, सारणिक ए क्या निकालना है? सारणिक ए। ठीक है, तो सारणिक ए निकाल रहे हैं, देखिए ध्यान से आप लोग, तो टू थ्री फोर फाइव, ना, इसको इससे गुना करेंगे। ठीक है, तो हो जाएगा पांच दूनी दस, है ना, दो पच्चीस दस, माइनस इसको इससे गुना करेंगे तो कितना हुआ, चार तिया बारह, यानी माइनस बारह। तो दस में से बारह घटेगा कितना बचेगा, माइनस दो। तो चूंकि सारणिक ए इक्वल टू कितना आ गया, माइनस दो, माइनस दो, है ना, सारणिक ए इक्वल टू कितना आ गया, माइनस दो। तो लिखेंगे चूंकि सारणिक A does not equal to zero, सारणिक A does not equal to zero, इसलिए क्या लिखेंगे, इसलिए ए Inverse का अस्तित्व है, ए Inverse का अस्तित्व है, ए Inverse का अस्तित्व है। क्या लिखेंगे, ए Inverse का अस्तित्व है, मतलब ए Inverse निकलेगा, है ना, ए Inverse निकलेगा। ठीक है, तो अब इसके बाद, है ना, इसके बाद हम लोग को निकालना पड़ता है क्या चीज, adjoint. क्या निकालना होता है, adjoint. ऐसे हमको अगर लॉन्ग मेथड से बनाएंगे तो पहले हमको निकालना पड़ेगा कोफैक्टर। क्या निकालना पड़ेगा, कोफैक्टर। उसके बाद निकालना पड़ेगा adjoint, उसके बाद निकालना पड़ेगा adjoint, उसके बाद निकालना पड़ेगा ए Inverse. तो हम लोग ऐसा करते हैं डायरेक्ट, है ना, बिना कोफैक्टर निकाले हुए, बिना कोफैक्टर निकाले हुए हम लोग डायरेक्ट निकालते हैं adjoint ऑफ ए। क्या निकालते हैं, adjoint ऑफ ए, है ना, जो निकालने के लिए आप लोग को हम पिछले वाले वीडियो में बता चुके हैं, है ना, पिछले वाले वीडियो में बता चुके हैं। अगर आप लोग में से कोई भी मेरे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, है ना, मेरे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो उन लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप सबसे पहले जाकर इसके पिछले वाले वीडियो को जरूर देख लें, है ना, इसके पिछले वाले वीडियो को जरूर देख लें, जिसमें हम adjoint ऑफ ए निकालने के लिए बहुत सारा शॉर्टकट मेथड बताए हैं, है ना, बहुत सारा शॉर्टकट मेथड बताए हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग निकालते हैं adjoint ऑफ ए। क्या निकालते हैं? adjoint ऑफ ए निकालते हैं, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, तो निकालते हैं हम लोग adjoint ऑफ ए। देखिए adjoint ऑफ ए, तो करना क्या है, कैसे, तो देखिए पहले यहां देखिए इस अवयव को कितना है, दो तीन चार पांच, दो तीन चार पांच। तो adjoint ऑफ ए निकालने के लिए सबसे पहले आप लोग को प्रत्येक अवयव का चिन्ह पता होना चाहिए, है ना, प्रत्येक अवयव का चिन्ह पता होना चाहिए। तो ये पहला अवयव है, है ना, इसको क्या लिखते हैं हम लोग, ए वन वन लिखते हैं। तो इसका चिन्ह क्या होता है, प्लस। चलिए प्लस, तो पहला अवयव का रो और पहला अवयव का कॉलम कॉलम छोड़ देना है, पहला अवयव का रो और पहला अवयव का कॉलम छोड़ देना है। जैसे हम लोग निकालते हैं कोफैक्टर, बस है, बस वही कोफैक्टर को यहाँ डायरेक्ट निकालना है इसमें, है ना, डायरेक्ट निकालना है adjoint ऑफ ए में, ठीक है। तो देखिए, तो दो का साइन क्या होता है, प्लस, तो दो दो लेंगे तो दो का रो और दो का कॉलम छोड़ देंगे, क्या बचेगा, पांच। चलिए अब तीन तीन का निकालेंगे कोफैक्टर, तीन का क्या निकालेंगे कोफैक्टर, मतलब इसका अभी अब क्या है ए वन टू, तो इसका चिन्ह क्या होता है माइनस, इसका चिन्ह क्या होगा माइनस, है ना। ऐसे आप लोग याद रखिएगा, इसका चिन्ह प्लस, इसका चिन्ह माइनस, फिर इसका चिन्ह माइनस, इसका चिन्ह प्लस, ठीक है। तो इसका चिन्ह क्या है माइनस। अब तीन का रो और तीन का कॉलम छोड़ देंगे, तीन का रो तीन का कॉलम, है ना, तीन का रो तीन का कॉलम छोड़ देंगे, क्या बचेगा चार। यहां पर चलेंगे रो वाइज और यहां लिखेंगे कॉलम वाइज, है ना, यहाँ पे चलेंगे रो वाइज, यहाँ क्या लिखेंगे कॉलम वाइज, ठीक है। यहाँ पे चलना है रो वाइज, यहाँ लिखना है कॉलम वाइज। चलिए अब यहाँ नीचे आ जाइए, चार का चिन्ह देखिए, तो चार का चिन्ह इसका होता है ए टू वन, है ना, इसका स्थान क्या है A two one, A two one, इसका चिन्ह क्या होगा माइनस, इसका चिन्ह क्या होगा माइनस, ठीक है, इसका चिन्ह होता है माइनस। तो चार का रो और चार का कॉलम छोड़ देंगे, चार का रो चार का कॉलम क्या होगा तीन। चलिए अब पांच, पांच का चिन्ह क्या होगा प्लस, पांच का चिन्ह क्या होगा प्लस, तो इसका रो इसका कॉलम छोड़ देंगे, इसका रो और इसका कॉलम क्या होगा दो, ठीक है। चलिए तो ये हमारा adjoint ऑफ ए निकल गया। तो adjoint ऑफ ए कितना आ गया पांच माइनस तीन माइनस चार और दो, ये निकल गया हमारा adjoint ऑफ ए। क्या निकल गया? Adjoint ऑफ ए निकल गया, ठीक है। फिर से समझिए, है ना, चिन्ह है ना, चिन्ह देखिए, इसका चिन्ह होता है प्लस, इसका माइनस, इसका माइनस, इसका प्लस। कैसे होता है तो देखिए थोड़ा ध्यान से। जैसे ये है दो गुना दो कोटि का, है ना, दो गुना दो कोटि का अवयव है, मतलब इसमें दो रो और दो कॉलम है। तो इसका लिखेंगे अवयव तो ऐसे लिखेंगे A one one, A one two, A two one और ए टू टू। देखिए तो अवयव का चिन्ह हम लोग पता कैसे करते हैं, है ना, अवयव का चिन्ह हम लोग पता कैसे करते हैं। तो वन वन जोड़ेंगे तो टू आएगा, वन वन जोड़ेंगे कितना आएगा टू, तो इसलिए इसका चिन्ह होगा प्लस, है ना। इसको जोड़ने पर अगर सम संख्या आता है, इसको जोड़ने पर अगर सम संख्या आता है तो चिन्ह पड़ेगा प्लस, और अगर जोड़ने पर विषम संख्या आता है, है ना, अगर जोड़ने पर विषम संख्या आता है तो क्या पड़ेगा माइनस। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे वन टू जोड़ेंगे, वन टू कितना आएगा थ्री, वन टू कितना आएगा थ्री, जो विषम संख्या है तो इसका चिन्ह क्या होगा माइनस। फिर यहाँ आइए टू वन कितना होगा थ्री, तो इसका चिन्ह क्या होगा माइनस। टू टू क्या होगा, टू टू क्या होगा फोर, तो इसका चिन्ह क्या होगा प्लस होगा ना, प्लस। तो इसलिए देखिए ध्यान से, दो का चिन्ह लिए हैं प्लस, तीन का चिन्ह लिए हैं माइनस, चार का चिन्ह लिए हैं माइनस और पांच का चिन्ह क्या लिए हैं प्लस, ठीक है। चलिए अब हम लोग निकाल लेते हैं A inverse. क्या निकाल लेते हैं? A inverse. तो आप लोग फॉर्मूला पढ़े हैं, याद कीजिए, ए इनवर्स बराबर, ए इनवर्स बराबर हम लोग फॉर्मूला पढ़े हैं वन बटे सारणिक A into adjoint of A, ना, A inverse equal to one बटे सारणिक A into adjoint of A. तो देखिए ए इनवर्स बराबर वन बटे ए सारणिक ए, तो सारणिक ए का मान कितना है माइनस दो, सारणिक ए का मान कितना है माइनस दो, तो लिख देंगे माइनस दो। और adjoint of A, adjoint of A कितना आया है पांच, माइनस तीन, माइनस चार और दो, ना, adjoint ऑफ ए कितना आया है पांच, माइनस तीन, माइनस चार, दो, ठीक है। अब इसको इसमें गुना कर देंगे, देखिए ध्यान से, तो ए इनवर्स इसको इसमें गुना कर देंगे तो हो जाएगा आपका, देखिए ध्यान से, माइनस पांच बटे दो, इसको इसमें गुना करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो हो जाएगा तीन बटे दो, इसको इसमें गुना करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और दो से कट जाएगा दो दूनी चार, तो आएगा दो, ठीक है। चलिए इसको इससे गुना करेंगे तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, और दो और दो क्या होगा कट जाएगा, दो और दो कटेगा तो कितना हो जाएगा एक।
तो ये निकल गया आपका ए Inverse, है ना, क्या निकल गया आपका ए Inverse, ठीक है। तो चलिए है ना, अब हम लोग बनाते हैं एग्जाम्पल नंबर तीन का दो नंबर, है ना, एग्जाम्पल नंबर तीन का दो नंबर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मान लेते हैं हम लोग, माना कि माना कि ए बराबर ए बराबर कितना, A plus I B C plus I D minus C plus I D और हो जाएगा ए माइनस आई बी, ठीक है। और इसमें हमको दे दिया है A square plus B square plus C square plus D square बराबर कितना वन। तो हम लोग को निकालना है ए Inverse, तो हम लोग को निकालना है ए Inverse, ए Inverse बराबर what, A inverse बराबर वाट, ठीक है। देखिए ध्यान से आप लोग, तो अब हम लोग करते क्या है, निकाल लेते हैं सारणिक ए, सारणिक ए। सबसे पहले हम लोग निकालेंगे सारणिक ए, है ना, क्या निकालेंगे, सारणिक ए, जिससे हमको ये पता चलेगा, है ना, जिससे हमको ये पता चलेगा कि इसका जो है ए Inverse निकलेगा या नहीं निकलेगा, है ना, इसका ए Inverse निकलेगा या नहीं निकलेगा, ठीक है। तो चलिए तो निकालते हैं पहले सारणिक ए। तो दिया हुआ है देखिए, है ना, ए बराबर दिया हुआ है कितना, ए प्लस आई बी, फिर दिया हुआ है सी प्लस I D, फिर दिया हुआ है minus C plus I D, फिर दिया हुआ है ए माइनस आई बी, क्या दिया हुआ है ए माइनस आई बी। देखिए इसको इससे गुना करेंगे, है ना, इसको इससे गुना करेंगे तो हो जाएगा A plus I B into A minus I B minus, इसको इससे गुना करेंगे तो हो जाएगा देखिए C plus I D into minus C plus I D, ठीक है। तो देखिए ध्यान से आप लोग, तो यह फॉर्मूला पे है ना, A plus B into A minus B पे, है ना, A plus B into A minus B, तो इसको A plus B into A minus B पर तोड़ देंगे तो यहाँ पे हो जाएगा आपका ए का स्क्वायर और माइनस यहाँ हो जाएगा आई बी का स्क्वायर और माइनस, ये भी ये भी है फार्मूला पे, ये भी क्या है फार्मूला पे, A plus B into A minus B, A plus B into A minus B. तो इसमें ए है आपका I D, है ना, ए क्या है I D और बी क्या है सी, बी क्या है सी। तो लिखेंगे देखिए I D का होल स्क्वायर और माइनस सी का होल स्क्वायर, ठीक है। आप देखिए ध्यान से यहाँ पे, तो यहाँ हो जाएगा A square minus I square B square, ठीक है, और माइनस यहाँ हो जाएगा आपका I square D square minus C square, ठीक है। चलिए तो आप लोग बताइए ना, आप लोग यहाँ बताइए कि आई स्क्वायर बराबर क्या होता है, है ना। आप लोग लाइव चैट में बताइए कि आई स्क्वायर बराबर क्या होता है। लाइव चैट में आप लोग बताइए कि आई स्क्वायर बराबर क्या होता है। तो देखिए आई स्क्वायर बराबर होता है माइनस वन, कितना होता है माइनस वन, ठीक है। तो देखिए ध्यान से यहाँ पे तो हो जाएगा ए स्क्वायर, आई स्क्वायर का मान होता है माइनस वन, यहाँ रखेंगे तो हो जाएगा प्लस, तो लिख देंगे प्लस बी स्क्वायर और माइनस आई स्क्वायर का मान होता है माइनस, तो हो जाएगा माइनस डी स्क्वायर और माइनस सी स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे तो हो जाएगा A square plus B square, यहाँ माइनस से गुना कर देंगे, है ना, माइनस से गुना कर देंगे तो दोनों बन जाएगा प्लस, है ना, दोनों क्या बन जाएगा प्लस, तो हो जाएगा प्लस सी स्क्वायर और प्लस डी स्क्वायर, है ना, minus minus plus minus minus plus, तो आपका आ गया A square plus B square plus C square plus D square, ठीक है। तो इसके बराबर हमको प्रश्न में दिया हुआ है A square plus B square plus C square plus D square बराबर दिया हुआ है वन, बराबर दिया हुआ है कितना, वन दिया हुआ है, ठीक है ना, वन दिया हुआ है। तो अब मैं यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं, है ना, यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि सारणिक ए का जो मान है वो जीरो नहीं आया है, है ना, सारणिक ए का जो मान है वो जीरो नहीं आया है। तो लिख देंगे चूंकि सारणिक A does not equal to zero, है ना, सारणिक A does not equal to zero, इसलिए ए Inverse का अस्तित्व होगा, है ना, ए Inverse का अस्तित्व होगा, ए Inverse का अस्तित्व होगा, ए Inverse का अस्तित्व होगा, है ना। क्या लिखेंगे, ए Inverse का अस्तित्व होगा, मतलब इसमें ए Inverse निकलेगा, है ना, ए Inverse निकलेगा, ठीक है। देखिए तो अब हम निकालते हैं adjoint ऑफ ए, है ना, adjoint ऑफ ए निकालते हैं डायरेक्ट, ठीक है। देखिए ध्यान से, तो निकालते हैं adjoint of A, adjoint of A, adjoint of A. तो इसका पहला अवयव ए प्लस आई बी है, तो ए प्लस आई बी का कोफैक्टर क्या होगा, पहले इसका चिन्ह बताइए, ए प्लस आई बी का चिन्ह मतलब इसके पहला अवयव का चिन्ह, तो इसके पहला अवयव का चिन्ह क्या होता है प्लस, तो प्लस लिख दिए। अब ए प्लस आई बी है ना, ए प्लस आई बी का रो, ए प्लस आई बी का रो और कॉलम छोड़ देंगे, ए प्लस आई बी का रो और कॉलम, है ना, ए प्लस आई बी का रो और कॉलम छोड़ देंगे तो क्या बचेगा ए माइनस आई बी, तो यहाँ लिख देंगे A minus I B, A minus I B, ठीक है। चलिए अब दूसरा देखिए, दूसरा अवयव इसका क्या है, C plus I D, C plus I D, तो इसका चिन्ह क्या होगा, है ना, इसका चिन्ह होता है प्लस, इसका चिन्ह क्या होगा, माइनस, क्या होगा इसका चिन्ह, माइनस। तो सी प्लस I D, तो हम पहले माइनस लगा देते हैं। अब सी प्लस I D का परी, है ना, सी प्लस I D का, सी प्लस I D का परी, है ना, सी प्लस I D का परी छोड़ दीजिए और खरी छोड़ दीजिए, है ना, सी प्लस I D का परी और खरी छोड़ देते हैं तो क्या आता है, minus C plus I D, minus C plus I D, minus C plus I D. चलिए उसके बाद देखिए ध्यान से, इसका तीसरा तीसरा अवयव क्या है, मतलब ये है, ये अवयव क्या है, ए टू वन, क्या है, ए टू वन, तो इसका चिन्ह क्या होगा, माइनस, इसका भी चिन्ह क्या होता है, माइनस, इसका भी चिन्ह होगा माइनस, और इसका चिन्ह क्या होगा, प्लस, ठीक है, तो इसका चिन्ह माइनस होगा। चलिए हम माइनस लिख देते हैं। तो इसका परी और इसका खरी छोड़ देते हैं, इसका परी और इसका खरी, तो क्या होगा, सी प्लस I D, हाँ लिख देते हैं सी प्लस I D, क्या लिख दिए, सी प्लस I D. चलिए अब A minus I B, A minus I B का चिन्ह क्या है, प्लस, तो प्लस दे दिए, और ए माइनस आई बी का परी और खरी छोड़ देंगे, परी और खरी, है ना, ए माइनस आई बी का परी और खरी छोड़ दिए तो क्या हो जाएगा, A plus I B, A plus I B, तो ये निकल गया आपका क्या चीज, adjoint ऑफ ए, क्या निकल गया, adjoint ऑफ ए। अब निकाल लेते हैं A inverse, A inverse, देखिए ए इनवर्स, तो ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, वन बटे सारणिक A into adjoint of A, है ना, वन बटे सारणिक A into adjoint of A, ये फॉर्मूला होता है इसका। तो बिठा देते हैं फॉर्मूला पे, देखिए तो ए इनवर्स बराबर, ए इनवर्स बराबर वन बाय सारणिक ए, तो सारणिक ए का मान कितना आया है, वन, सारणिक ए का मान कितना आया है, वन आया है, ठीक है। चलिए अब adjoint ऑफ ए, तो एड तो adjoint ऑफ ए कितना दिया हुआ है, adjoint ऑफ ए दिया हुआ है ए माइनस आई बी, ठीक है। फिर यहाँ देखिए minus into minus into minus C plus I D, फिर यहाँ देखिए minus into C plus I D, और यहाँ जाएगा A plus I B, A plus I B. चलिए तो अब करते क्या है, देखिए तो एक से गुना करेंगे तो इतना ही रह जाएगा, है ना, एक से गुना करेंगे तो इतना ही रह जाएगा। देखिए तो हो जाएगा यहाँ पे आपका ए इनवर्स बराबर ए माइनस आई बी, यहाँ माइनस से गुना करते हैं, है ना, माइनस से गुना कर देते हैं तो होगा minus C minus I D, यहाँ भी माइनस से गुना करते हैं तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो सी और माइनस प्लस कितना हो जाएगा माइनस, तो सी माइनस I D, और यहाँ हो जाएगा ए प्लस आई बी।
ठीक है, तो यही हो गया आपका आंसर। तो चलिए बच्चों हम लोग चलते हैं एग्जाम्पल नंबर चार की ओर, है ना। एग्जाम्पल नंबर चार की ओर आप लोग है ना अपने डिस्प्ले पे देख सकते हैं, आप लोग अपने डिस्प्ले पे देख सकते हैं, लिखा हुआ है निम्नलिखित आव्यूह का प्रतिलोम निकालें, निम्नलिखित आव्यूह का प्रतिलोम निकालें, है ना, निम्नलिखित आव्यूह का प्रतिलोम निकालें। ठीक है, तो ये जो एग्जाम्पल है, है ना, ये एग्जाम्पल आपके एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन का, है ना, आपके एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन का, है ना, चार नंबर के जैसा है। आपके एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन का चार नंबर के जैसा है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम इस प्रश्न को लिख लेते हैं। तो ये है हमारा एग्जाम्पल नंबर चार, है ना, एग्जाम्पल नंबर चार, और इसमें हमको निकालना है प्रतिलोम। क्या निकालना है? प्रतिलोम, मतलब ए Inverse. क्या निकालना है? ए Inverse, है ना। क्या निकालना है? ए Inverse निकालना है। तो इसमें हम आप लोग को है ना दो मेथड बताएंगे। कितना मेथड? दो मेथड बताएंगे, है ना। कितना मेथड? दो मेथड। ठीक है, देखिए ध्यान से। तो पहले हम लोग बनाते हैं एग्जाम्पल नंबर चार का वन नंबर, है ना, एग्जाम्पल नंबर चार का एक नंबर। तो इसको मान लेते हैं, देखिए ध्यान से लिखते हैं माना कि, माना कि, ठीक है, माना कि ए बराबर जीरो वन टू, फिर है वन टू थ्री, फिर है थ्री वन वन। ठीक है, तो हमको निकालना है ए Inverse, ए Inverse क्या निकालना है? ए Inverse निकालना है। ठीक है, देखिए तो हम लोग निकालते हैं क्या जी, सबसे पहले सारणिक ए। क्या निकालते हैं? सारणिक ए, क्योंकि हम लोग को सबसे पहले यह पता करना होता है, क्योंकि हम लोग को सबसे पहले यह पता करना होता है कि इसका प्रतिलोम निकलेगा या नहीं निकलेगा, है ना, इसका प्रतिलोम निकलेगा या नहीं निकलेगा, है ना। पहले हम लोग ये जांच करेंगे कि इसका प्रतिलोम निकलेगा या नहीं निकलेगा। तो इसके लिए हम लोग को निकालना पड़ेगा सारणिक ए। क्या निकालना पड़ेगा? सारणिक ए। तो चलिए निकालते हैं सारणिक ए। देखिए तो सारणिक ए, तो ए बराबर आप लोग देख सकते हैं दिया हुआ है कितना, जीरो, फिर है वन, फिर है टू, फिर है वन, फिर है टू, फिर है थ्री, फिर है थ्री, फिर है वन, फिर है वन।
ठीक है, देखिए तो ये होगा प्लस माइनस और प्लस, है ना, प्लस माइनस प्लस। ठीक है, तो जीरो लेंगे, है ना, जीरो लेंगे तो जीरो का रो और जीरो का कॉलम छोड़ देंगे, जीरो का रो जीरो का कॉलम, है ना, जीरो का रो और जीरो का कॉलम छोड़ देंगे तो दो गुना एक तो दो, अब माइनस वन गुना तीन तो तीन। चलिए माइनस वन लेंगे, वन लेंगे तो वन का कॉलम और वन का रो छोड़ देंगे, है ना, वन का रो वन का कॉलम छोड़ देंगे तो वन गुना वन तो वन और माइनस तीन गुना तीन तो होगा माइनस नौ। ठीक है, चलिए प्लस दो लेंगे तो दो का रो और दो का कॉलम छोड़ देंगे, दो का रो दो का कॉलम, है ना, दो का रो और दो का कॉलम छोड़ देंगे तो वन गुना वन वन माइनस तीन गुना दो तो छह। देखिए ध्यान से, तो जीरो गुना इतना करेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो और माइनस वन गुना वन में नौ घटेगा, वन में नौ घटेगा तो कितना होगा माइनस आठ प्लस दो गुना वन में छह घटेगा तो हो जाएगा माइनस पांच, जीरो तो जीरो ही हो जाएगा खत्म, है ना, माइनस और माइनस प्लस आठ और देखिए प्लस माइनस तो माइनस और दो गुना पांच तो कितना हो जाएगा दस, तो आठ में से दस घटेगा, आठ में से दस घटेगा तो कितना आएगा माइनस दो, कितना आएगा माइनस दो। तो लिखें लिखेंगे कि सारणिक ए इक्वल टू माइनस दो, सारणिक ए इक्वल टू माइनस दो लिखेंगे चूंकि सारणिक A does not equal to zero, सारणिक A does not equal to zero, है ना, सारणिक A does not equal to zero, इसलिए यहां लिखेंगे कि ए Inverse का अस्तित्व है, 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 है ना, ए Inverse का अस्तित्व है, मतलब इसका ए Inverse निकलेगा, है ना, ए Inverse निकलेगा। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग निकाल लेते हैं, है ना, अब हम लोग निकाल लेते हैं क्या, तो अब हम लोग निकाल लेते हैं adjoint ऑफ ए। क्या निकालते हैं, adjoint ऑफ ए। ठीक है, तो देखिए ध्यान से, अब लिखते हैं adjoint ऑफ ए, है ना, adjoint ऑफ ए, तो adjoint ऑफ ए, ठीक है, adjoint ऑफ ए। तो पहले सबका साइन आप लोग को याद होना चाहिए, है ना, जितना भी अवयव है इसमें सभी अवयव का साइन आप लोग को याद होना चाहिए। ठीक है, है ना, कल भी बता चुके हैं और आज भी बताए हैं, है ना। देखिए तो पहला अवयव क्या है, जीरो, पहला अवयव क्या है, जीरो, मतलब है ना इसके अंदर लिखना है प्रत्येक अवयव का कोफैक्टर, प्रत्येक अवयव का, है ना, प्रत्येक अवयव का क्या लिखना है इसके अंदर, कोफैक्टर, है ना। प्रत्येक अवयव का कोफैक्टर निकालेंगे इसमें रो वाइज, है ना, इसमें कोफैक्टर निकालेंगे रो वाइज और इसमें लिखेंगे कॉलम वाइज, है ना। इसमें प्रत्येक अवयव का कोफैक्टर निकालेंगे रो वाइज और इसमें लिखेंगे कॉलम वाइज, ठीक है। तो जीरो का कोफैक्टर, तो पहले जीरो का चिन्ह क्या होगा, तो जीरो का चिन्ह प्लस होगा। चलिए जीरो का रो और जीरो का कॉलम छोड़ देते हैं, जीरो का रो और जीरो का कॉलम, तो कितना आएगा, दो गुना एक तो दो और माइनस वन गुना तीन तो कितना आएगा, तीन, ठीक है। चलिए ठीक है, वन का, तो वन का साइन क्या होगा, माइनस, वन का साइन माइनस, तो वन का रो वन का कॉलम, वन का रो वन का कॉलम छोड़ देंगे, है ना, वन का रो वन का कॉलम, तो वन गुना वन तो होगा वन और माइनस तीन गुना तीन तो कितना हो जाएगा, नौ। चलिए अब टू, तो टू का साइन क्या होता है, प्लस, तो टू का रो और टू का कॉलम छोड़ देंगे, टू का रो टू का कॉलम, है ना, टू का रो टू का कॉलम, तो वन गुना वन तो होगा वन और माइनस तीन गुना दो, तीन गुना दो कितना हो जाएगा, छह। चलिए ये हो गया। अब देखें तो यहाँ जीरो वन टू का निकाल लिए, है ना, जीरो वन टू का। अब निकालेंगे वन का, नीचे इस वन का, तो इसका साइन क्या होगा, वन का साइन क्या होगा, माइनस, तो वन का रो वन का कॉलम छोड़ देंगे, है ना, वन का रो वन का कॉलम छोड़ देंगे, तो वन गुना वन तो होगा वन और माइनस वन गुना दो तो होगा दो। चलिए अब अब निकालते हैं टू का कोफैक्टर, क्या निकालते हैं, टू का कोफैक्टर, तो टू का साइन क्या होगा, देखिए यहाँ माइनस लिए तो यहाँ क्या लेंगे, प्लस लेंगे, है ना, यहाँ क्या लेंगे, प्लस, तो टू का साइन होगा प्लस, है ना, टू का साइन क्या होगा, प्लस। अब टू का रो और टू का कॉलम छोड़ देंगे, टू का रो टू का कॉलम, टू का रो टू का कॉलम छोड़ देंगे, तो जीरो गुना वन तो हो जाएगा जीरो और माइनस तीन गुना दो तो हो जाएगा छह। चलिए ठीक है, अब तीन का देखिए तो तीन का साइन क्या होगा, है ना, तीन का निकालेंगे कोफैक्टर, तो तीन का साइन क्या होगा, तो यहाँ था माइनस, यहाँ प्लस, तो यहाँ क्या होगा, माइनस। अब तीन का रो और तीन का कॉलम छोड़ देंगे, तीन का रो तीन का कॉलम, है ना, तीन का रो तीन का कॉलम, तो जीरो गुना वन जीरो और माइनस जीरो वन जीरो गुना वन तो जीरो हो गया, और माइनस तीन गुना एक तो तीन। चलिए तो दूसरा रो का कोफैक्टर निकाल लिए, है ना, हम लोग को यहाँ पे चलना है रो वाइज, है ना, कोफैक्टर निकालना है रो वाइज और इसमें लिखना है कॉलम वाइज, क्या लिखना है, कॉलम वाइज, ठीक है, कोई दिक्कत। चलिए तो ये हो गया इतना। चलिए अब तीन का निकालेंगे, तीन का, तो तीन का साइन क्या होगा, प्लस, तो तीन का रो और तीन का कॉलम छोड़ देंगे, तीन का रो तीन का कॉलम, तीन का रो तीन का कॉलम, तो होगा वन गुना तीन तो तीन और माइनस दो गुना दो तो कितना हो जाएगा चार। अब वन का, तो वन का साइन क्या होता है माइनस, वन का कॉलम और वन का रो छोड़ देंगे, वन का कॉलम वन का रो, तो जीरो गुना थ्री हो जाएगा जीरो माइनस वन गुना टू तो हो जाएगा टू। चलिए अब इस वन का, तो इस वन का साइन क्या होगा प्लस, वन का रो वन का रो वन का कॉलम छोड़ देंगे, वन का रो वन का कॉलम, तो जीरो गुना दो तो जीरो और माइनस वन, तो दो में से तीन घटेगा तो माइनस एक, अब एक में से दो घटेगा तो माइनस वन और माइनस का हो जाएगा प्लस वन, तीन में से चार घटेगा तो माइनस वन। अब देखिए नौ में से एक घटेगा तो माइनस आठ और ये माइनस हो जाएगा प्लस आठ। चलिए यहाँ जीरो में छह घटेगा तो माइनस छह। अब यहाँ देखिए दो माइनस में यहाँ पे माइनस, तो माइनस माइनस क्या होगा प्लस, एक में से छह घटेगा तो होगा माइनस पांच, माइनस माइनस प्लस तो हो जाएगा तीन, और यहाँ कितना हो जाएगा माइनस। तो ये निकल गया आपका adjoint ऑफ ए। क्या निकल गया adjoint ऑफ ए। अब हम लोग निकालते हैं A inverse. क्या निकालते हैं A inverse. देखिए तो A inverse, तो A inverse, तो A inverse formula होता है वन बटे determinant of A into adjoint of A into adjoint of A, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, वन बटे सारणिक ए, तो सारणिक ए का मान कितना आया है माइनस दो, सारणिक ए का मान कितना है माइनस दो, तो माइनस दो लिख दिए। और adjoint of A, adjoint of A कितना ये है, तो चलिए हो जाएगा minus one one minus one, ठीक है। फिर आठ माइनस छ दो, फिर देखिए माइनस पांच तीन माइनस एक। तो करेंगे क्या, माइनस वन बाई टू से गुना कर देंगे इसमें, माइनस वन बाई टू से इसमें गुना कर देंगे, ठीक है। देखिए तो हो जाएगा A inverse ना, A inverse, तो A inverse तो गुना कर देंगे तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो लिखेंगे वन बाई टू Minus plus minus minus one by two, minus minus plus, तो जाएगा वन बाई टू, ठीक है। फिर देखिए माइनस वन बाई टू से गुना करेंगे आठ में तो होगा माइनस चार, फिर माइनस वन बाई टू से गुना करेंगे माइनस छः में तो होगा प्लस तीन, फिर माइनस वन बाई टू से गुना करेंगे टू में तो हो जाएगा माइनस एक, फिर माइनस वन बाई टू से गुना करेंगे माइनस पाँच में तो हो जाएगा पाँच बटे दो, फिर माइनस वन बाई टू से गुना करेंगे तीन में तो हो जाएगा माइनस तीन बटे दो, फिर माइनस वन बटे टू से माइनस वन बाई टू से गुना करेंगे माइनस वन में तो होगा प्लस वन बटे दो, ठीक है। तो यही हो गया आपका ए Inverse, ये क्या हो गया आपका ए Inverse. तो ये हो गया आप, आप लोग का फर्स्ट मेथड, है ना, ये क्या हो गया आप लोग का फर्स्ट मेथड, ठीक है। अब हम लोग निकालते हैं, है ना, सेकेंड मेथड से, है ना, सेकेंड मेथड से, ठीक है। देखिए देखिए मेथड टू, है ना, मेथड टू में भी आप लोग को मेथड टू में भी आप लोग को यहां तक जांच करना ही होगा, है ना, मेथड टू में भी आप लोग को यहां तक जांच करना होगा ना, यहां तक जांच करना होगा, ठीक है। चलिए तो यहां तक करने के बाद, है ना, आगे क्या करना है, आगे देखिए, तो आगे क्या करना है ये देखिए, पहले जितना भी ये लिखा हुआ है इसको लिख देंगे, ठीक है। देखिए zero one two zero one two, फिर इसको लिखेंगे वन टू थ्री, फिर इसको लिखेंगे three one one three one one, ठीक है, थ्री वन वन। अब करना क्या है, आगे का दो कॉलम, है ना, आगे का दो कॉलम फिर से लिख देंगे, आगे का दो कॉलम क्या करना है, फिर से लिख देना है ना, इस साइड देखिए जीरो वन थ्री, फिर वन टू वन, है ना, आगे का दो कॉलम, है ना, आगे का दो column zero one three zero one three, फिर one two one one two one लिख दिए। चलिए फिर करना क्या है, ऊपर का दो रो फिर से लिख देना है नीचे, है ना, ऊपर का दो रो नीचे फिर से लिख देना है। देखिए तो zero one two zero one, ठीक है। फिर देखिए one two three one two, ठीक है। अब करना क्या है, फर्स्ट रो, और फर्स्ट कॉलम डिलीट कर देना है, है ना। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम क्या करना है, डिलीट कर देना है। ये मेथड आप लोग जानते हैं, ठीक है, कल भी बताए हैं आप लोग को। चलिए अब देखिए ध्यान से यहाँ पे, तो देखेंगे ए Inverse, फॉर्मूला क्या होता है ए Inverse, तो ए Inverse बराबर क्या होता है वन बटे सारणिक A into adjoint of A, तो वन बटे सारणिक ए, तो सारणिक ए का मान कितना है माइनस दो, ठीक है। अब देखिए दो से गुना करेंगे वन में, तो दो गुना एक तो कितना आएगा दो, और वन गुना तीन कितना आएगा तीन, तो माइनस तीन, तो दो में से तीन घटेगा कितना आएगा माइनस वन। देखिए अब वन गुना टू, वन गुना टू कितना आएगा टू, फिर माइनस वन गुना वन तो कितना आएगा वन, तो दो में से एक घटेगा तो एक, दो में से एक घटेगा कितना आएगा एक, ठीक है। यहाँ चलना है कॉलम वाइज, यहाँ लिखना है रो वाइज, यहाँ चलना है कॉलम वाइज, लिखना है रो वाइज, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए वन गुना थ्री करेंगे, वन गुना थ्री तो कितना आएगा थ्री, और टू गुना टू करेंगे तो कितना आएगा फोर, तो लिख देंगे माइनस फोर, तो कितना आएगा यहाँ पे माइनस एक, ठीक है, तो लिख देंगे यहाँ पे माइनस एक। चलिए उसके बाद गुना गुना करेंगे थ्री गुना थ्री तो कितना होगा नौ, और माइनस वन गुना वन तो कितना आएगा वन, तो नौ में से एक घटेगा, नौ में से एक घटेगा तो कितना हो जाएगा आठ। चलिए वन गुना जीरो तो कितना होगा जीरो और माइनस दो गुना तीन करेंगे तो कितना आएगा छः, तो जीरो में से छः घटेगा तो माइनस छः। फिर देखिए टू गुना वन तो टू, और थ्री गुना जीरो तो कितना हो जाएगा जीरो, तो दो में से जीरो घटेगा तो दो। चलिए वन गुना वन करेंगे तो कितना आएगा वन, माइनस तीन गुना दो करेंगे कितना आएगा छः, तो वन में से छः घटेगा तो कितना आएगा माइनस पाँच। फिर देखें तीन गुना एक करेंगे तो कितना आएगा तीन, माइनस जीरो गुना एक करेंगे तो कितना आएगा जीरो, तीन में से जीरो घटेगा तो कितना आएगा तीन। देखिए जीरो गुना दो करेंगे तो कितना आएगा जीरो और माइनस एक गुना एक करेंगे तो कितना आएगा एक, तो जीरो में से एक घटेगा कितना होगा माइनस एक, ठीक है। अब ये करना क्या है, माइनस वन बाई टू से गुना कर देना है, माइनस वन बाई टू से गुना कर देना है इसमें। देखिए ध्यान से, तो ए Inverse बराबर माइनस वन बाई टू से गुना कर देंगे तो हो जाएगा आपका माइनस माइनस प्लस, तो हो जाएगा वन बाई टू, फिर प्लस माइनस माइनस तो माइनस वन बाई टू, फिर देखिए माइनस माइनस प्लस तो प्लस वन बाई टू, ठीक है। फिर देखिए माइनस प्लस माइनस, यहाँ होगा माइनस और दो से काट देंगे तो दो चौक आठ तो कितना होगा माइनस चार। फिर देखिए माइनस माइनस प्लस, दो से काट देंगे तो कितना हो जाएगा तीन। फिर देखिए प्लस माइनस माइनस और दो से कटेगा तो कितना आएगा एक। फिर देखिए माइनस माइनस प्लस तो हो जाएगा कितना पांच बटे दो, पांच बटे दो। फिर माइनस प्लस माइनस, ठीक है, कितना होगा तीन बटे दो। फिर माइनस माइनस प्लस तो कितना हो जाएगा एक बटे दो। तो यही आ गया आपका ए Inverse, है ना, यही क्या हो गया आपका ए Inverse. तो ये जो ट्रिक है है ना, कल वाला ही ट्रिक है, है ना, कल वाला ही ट्रिक है। Inverse निकालने के लिए हमको adjoint ऑफ ए निकालना ही होता है, बस Inverse में हमको एक चीज एक्स्ट्रा निकालना होता है, है ना, एक चीज एक्स्ट्रा निकालना होता है, क्या चीज, तो सारणिक ए निकालना होता है, ठीक है। तो adjoint of A, adjoint of A का प्रोसेस ही है ए Inverse का निकालना, है ना। जैसे हम लोग निकालते हैं adjoint ऑफ ए, उसी तरह से निकालना होता है ए Inverse, है ना, उसी तरह से निकालना होता है ए Inverse. खाली ए Inverse में आपको क्या निकालना है, सारणिक ए, बाकी सारा प्रोसेस क्या होगा adjoint ऑफ ए वाला, है ना, क्या होगा adjoint ऑफ ए वाला, ठीक है। चलिए तो ये दो मेथड हो गया, ठीक है। आप लोग है ना बनाते बनाते आप लोग का मर्जी हो तो इसको और भी ज्यादा है ना शॉर्ट कर सकते हैं, है ना, और भी ज्यादा शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो चलिए हम लोग बनाते हैं, है ना, चार का दो नंबर, है ना, चार का दो नंबर, ठीक है। इसको भी हम लोग और शॉर्ट करेंगे, है ना, इसको भी हम लोग और शॉर्ट करेंगे, है ना। एक और शॉर्टकट तरीका देख लीजिए, और शॉर्टकट तरीका देख लीजिए ध्यान से, है ना। इसको जो है दो नंबर को जो है है ना, दो नंबर को जो है हम बहुत ही शॉर्ट तरीका से बनाएंगे, ठीक है, बहुत ही ज्यादा शॉर्ट तरीका से, ठीक है। देखिए ध्यान से देखिए, तो मान लेते हैं यहाँ पे देखिए, माना कि ए ए बराबर कितना टू माइनस थ्री और थ्री, फिर है टू टू थ्री, फिर है थ्री माइनस टू टू। तो निकालना है ए Inverse, क्या निकालना है A inverse equal to what.
सबका नंबर डाला।
देखिए तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे सारणिक ए। क्या निकालना है? सारणिक ए। देखिए ध्यान से, तो निकालते हैं सारणिक ए, है ना, सारणिक ए। तो देखिए ध्यान से आप लोग, देखिए दिया हुआ कितना, टू माइनस थ्री थ्री, फिर कितना है टू टू थ्री, फिर कितना है थ्री माइनस टू टू। ठीक है, तो साइन क्या होता है? प्लस माइनस प्लस होता है ना, प्लस माइनस प्लस। तो देखिए तो दो लेंगे, है ना, दो का रो और दो का कॉलम छोड़ देंगे, दो का रो और दो का कॉलम, है ना, दो का रो और दो का कॉलम छोड़ देंगे, दो का रो और दो का कॉलम। तो दो दूनी कितना हो जाएगा, दो गुना दो करेंगे तो चार, और माइनस माइनस दो गुना तीन करेंगे, माइनस दो गुना तीन करेंगे तो माइनस छः, यहाँ हो जाएगा प्लस छः। चलिए फिर यहाँ माइनस लेंगे, यहाँ माइनस और ये माइनस थ्री लेंगे, तो माइनस थ्री का, है ना, माइनस थ्री का क्या करेंगे, माइनस थ्री का रो और कॉलम छोड़ देंगे, माइनस थ्री का कॉलम और रो छोड़ देंगे, माइनस थ्री का कॉलम और रो, तो दो गुना दो तो जाएगा चार, और माइनस तीन गुना तीन तो जाएगा नौ। चलिए फिर प्लस तीन लेंगे तो तीन का रो और तीन का कॉलम छोड़ देंगे, तीन का रो और तीन का कॉलम, है ना, तीन का रो तीन का कॉलम, तो दो गुना माइनस दो तो जाएगा माइनस चार, माइनस तीन गुना दो करेंगे तो कितना आएगा छः। ठीक है, तो देखिए ध्यान से, तो दो गुना चार छः कितना हो जाएगा दस, माइनस माइनस प्लस तीन, और चार में से नौ घटेगा तो कितना हो जाएगा माइनस पांच, और प्लस तीन गुना माइनस दस। ठीक है, तो देखिए ध्यान से, तो दो गुना दस करेंगे कितना होगा बीस, और तीन गुना पांच करेंगे तो कितना होगा माइनस पंद्रह और माइनस तीस। ठीक है, तो देखिए ध्यान से आप लोग, तो बीस और माइनस तीस और माइनस पंद्रह हो जाएगा माइनस पैंतालीस, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे आप लोग का आपका माइनस पच्चीस, कितना होगा माइनस पच्चीस। ठीक है, तो माइनस पच्चीस आ गया, तो ये जीरो के बराबर नहीं आया है, हाँ लिख देंगे कि चूंकि चूंकि सारणिक A does not equal to zero, सारणिक A does not equal to zero, इसलिए है ना, इसलिए ए Inverse का अस्तित्व है, ए Inverse का अस्तित्व है, है ना, ए Inverse का अस्तित्व है। ठीक है, देखिए ध्यान से, अब अब निकालते हैं हम लोग, है ना, डायरेक्ट निकालते हैं ए Inverse. देखिए तो ए Inverse बराबर क्या होता है, वन बटे सारणिक ए, वन बटे सारणिक A into adjoint of A, into adjoint of A होता है। तो देखिए ध्यान से, तो ए Inverse बराबर वन बटे सारणिक ए, तो सारणिक ए कितना आया है, माइनस पच्चीस, तो लिख देते हैं माइनस पच्चीस। अब देखिए निकालते हैं, ठीक है, Adjoint ऑफ ए यहाँ पर ही डायरेक्ट निकाल लेते हैं, है ना, Adjoint ऑफ ए यहाँ पर ही डायरेक्ट निकाल लेते हैं, है ना, और शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है, और शॉर्ट हो जाएगा। देखिए ध्यान से, तो <clears throat> दो का कोफैक्टर निकालेंगे, तो दो का चिन्ह क्या होता है, प्लस, यहाँ प्लस दे दिए। चलिए तो दो का रो और दो का कॉलम छोड़ देंगे, दो का रो दो का कॉलम, है ना, दो का रो छोड़ देंगे, दो का कॉलम छोड़ देंगे, तो दो गुना दो कितना हो जाएगा, चार, फॉर्मूला का माइनस, और माइनस दो गुना तीन कितना होगा, माइनस छह, तो हाँ हो जाएगा प्लस छह। चलिए माइनस तीन का साइन क्या है, माइनस, और तीन का रो तीन का कॉलम छोड़ देंगे, तीन का रो तीन का कॉलम, तो दो गुना दो कितना हो जाएगा, चार, और माइनस तीन गुना तीन कितना हो जाएगा, नौ। चलिए अब प्लस तीन है, चलिए ना, तो तीन का तीन का साइन क्या होगा, तीन का साइन होगा प्लस, तीन का साइन क्या होगा प्लस, तो प्लस दे दिए। तीन का रो तीन का कॉलम छोड़ देंगे, तीन का रो तीन का कॉलम, तो दो गुना माइनस दो कितना हो जाएगा, माइनस चार, और माइनस, और तीन गुना दो कितना हो जाएगा, माइनस छह। चलिए ठीक है, अब निकालते हैं दूसरा रो का कोफैक्टर, है ना, दूसरा रो का कोफैक्टर, दूसरा रो का कोफैक्टर, तो इसका साइन क्या होगा, इसका साइन था प्लस, तो इसका साइन क्या होगा, माइनस। चलिए तो हम माइनस दे देंगे। अब दो का रो और दो का कॉलम छोड़ देंगे, दो का रो दो का कॉलम, तो माइनस तीन गुना दो तो हो जाएगा माइनस छह, फॉर्मूला का माइनस, फॉर्मूला का माइनस, और माइनस दो गुना तीन तो हो जाएगा प्लस छह ना, प्लस छह, है ना। दो का रो छोड़ दिए और दो का कॉलम छोड़ दिए, दो का रो दो का कॉलम, तो माइनस दो गुना तीन तो माइनस छह, और माइनस तीन गुना दो तो माइनस छह, वहां प्लस छह हो जाएगा। चलिए उसके बाद दो का साइन, दो का साइन क्या होगा, प्लस ना, दो का साइन क्या होगा, प्लस, क्यों होगा, क्योंकि ये माइनस तो क्या होगा, प्लस। चलिए तो दो का साइन प्लस, तो दो का रो और दो का कॉलम, है ना, दो का रो दो का कॉलम छोड़ देंगे, तो दो गुना दो कितना हो जाएगा, चार, अब माइनस तीन गुना तीन कितना हो जाएगा, नौ। चलिए तो दो का हो गया, अब तीन का, इसका साइन प्लस तो इसका साइन क्या होगा, माइनस। चलिए माइनस ले लिए, तीन का रो और तीन का कॉलम छोड़ देंगे, तीन का रो तीन का कॉलम, तीन का रो तीन का कॉलम, तो दो गुना माइनस दो हो जाएगा माइनस चार और माइनस।
है ना। तीन का क्या किए, रो और कॉलम छोड़ दिए, तो दो गुना माइनस दो तो माइनस चार, तीन गुना माइनस तीन तो माइनस नौ, तो हो जाएगा प्लस नौ, कितना हो जाएगा प्लस नौ, है ना। तीन का रो छोड़ दिए, तीन का कॉलम छोड़ दिए, तो दो गुना माइनस दो तो हो गया माइनस चार, और तीन गुना माइनस तीन तो माइनस नौ, तो क्या हो जाएगा प्लस नौ। चलिए तो ये हो गया। तो दूसरा है ना are to का, are to का कोफैक्टर निकल गया। अब निकालते हैं आर थ्री का कोफैक्टर, are three का कोफैक्टर। देखिए तीन का, तो तीन का साइन क्या होगा, तो इसका साइन प्लस, ये माइनस, तो क्या होगा प्लस। चलिए तो यहाँ प्लस ले लेंगे, तीन का साइन प्लस, तीन का रो और तीन का कॉलम छोड़ देंगे, तीन का रो तीन का कॉलम, है ना, तीन का रो तीन का कॉलम छोड़ देंगे, तो माइनस तीन गुना माइनस तीन तो हो जाएगा माइनस नौ, फॉर्मूला का माइनस, दो गुना तीन तो कितना हो जाएगा छह। चलिए अब इसका साइन तो प्लस माइनस प्लस, तो इसका साइन क्या होगा माइनस, है ना, प्लस माइनस, चलिए माइनस, तो माइनस दो का माइनस माइनस दो का रो और कॉलम छोड़ देंगे, रो और कॉलम, तो दो गुना तीन तो कितना हो जाएगा छह, और माइनस दो गुना तीन छह, तीन दो गुना तीन तो कितना हो जाएगा छह, ठीक है, है ना। माइनस दो का हम लोग रो और कॉलम छोड़ दिए हैं, तो दो गुना तीन छह, फिर दो गुना तीन छह। चलिए अब यहाँ देखिए इसका निकालते हैं कोफैक्टर, तो इसका साइन क्या होगा प्लस माइनस प्लस, तो इसका साइन प्लस होगा, तो दो का रो और दो का कॉलम छोड़ देंगे, दो का रो और दो का कॉलम, तो दो गुना दो तो कितना हो जाएगा चार, अब माइनस दो गुना माइनस तीन तो कितना होगा माइनस छह, तो हो जाएगा प्लस छह। चलिए देखिए ध्यान से आप लोग, तो A Inverse तो छह इसको गुना कर देते हैं ना, इसको इसमें गुना कर देते हैं, छह चार दस और ये माइनस प्लस माइनस, तो माइनस दस बटे पच्चीस, छह छह कट जाएगा और पच्चीस को इसमें गुना कर देंगे तो हो जाएगा जीरो, ठीक है। चलिए माइनस नौ माइनस छह तो हो जाएगा माइनस पंद्रह, और यहाँ वाला माइनस तो होगा प्लस पंद्रह, तो पंद्रह बटे पच्चीस, ठीक है। माइनस नौ माइनस छह तो माइनस पंद्रह, और इसमें गुना करेंगे माइनस, तो इसमें भी माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। चलिए अब यहाँ देखिए तो चार में से नौ घटेगा तो माइनस पाँच, और ये माइनस तो प्लस पाँच, फिर ये वाला माइनस तो हो जाएगा माइनस पाँच, तो पाँच बटे पच्चीस। चलिए चार में से नौ घटेगा तो माइनस पाँच, तो यहाँ वाला माइनस, यहाँ वाला माइनस और यहाँ वाला माइनस तो क्या हो जाएगा प्लस, तो लिख देंगे पाँच बटे पच्चीस। चलिए छः छः करके कितना हो जाएगा जीरो। अब यहाँ देखिए नीचे माइनस चार और माइनस छः माइनस दस, और ये वाला माइनस तो हो जाएगा प्लस दस, यानी दस बटे पच्चीस। माइनस चार और नौ तो होगा प्लस पाँच, ये माइनस और ये वाला माइनस तो माइनस माइनस का होगा प्लस, तो लिख देंगे पाँच बटे पच्चीस, चार छः दस और यहाँ पे माइनस है तो होगा माइनस दस बटे पच्चीस।
तो देखिए A inverse पांच से काटेंगे, है ना, पांच से काटेंगे, पांच दूनी दस और पाँच पचे पच्चीस, ये तो जीरो है। पांच से काटेंगे, पाँच तिया पंद्रह और पाँच पचे पच्चीस, चलिए पांच से काटेंगे, पाँच पचे पच्चीस तो होगा माइनस एक बटे पाँच, फिर पाँच पचे पच्चीस तो एक बटे पाँच, ये तो हो जाएगा जीरो। ठीक है, पांच से काटेंगे, पांच दूनी दस और पाँच पचे पच्चीस, पाँच पचे पच्चीस हो जाएगा एक बटे पाँच, पाँच से काटेंगे तो हो जाएगा माइनस दो बटे पाँच। तो यही हो गया आपका आंसर, यही क्या हो गया आपका आंसर। ठीक है, तो चलिए हम लोग बनाते हैं तीन नंबर, है ना, हम लोग क्या बनाते हैं तीन नंबर, मतलब एग्जाम्पल नंबर चार का तीसरा प्रश्न, है ना, एग्जाम्पल नंबर चार का तीसरा प्रश्न। तो मान लेते हैं, देखिए माना कि ए बराबर डी आई ए जी और ए बी सी। चलिए आप लोग में से बताइए कि इसको कौन सा आव्यूह कहते हैं, है ना, लाइव चैट में बताइए आप लोग कि इसको कौन सा आव्यूह कहते हैं, है ना, इसको कौन सा आव्यूह कहते हैं, लाइव चैट में बताइए कि इसको कौन सा आव्यूह कहते हैं, है ना। तो इसको हम लोग कहते हैं डायगोनल मैट्रिक्स, मतलब विकर्ण आव्यूह। क्या बोलते हैं? डायगोनल मैट्रिक्स मतलब विकर्ण आव्यूह। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? विकर्ण आव्यूह। ठीक है, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। देखिए ये जो अवयव है ये सिर्फ विकर्ण वाला अवयव है, है ना? क्या है? विकर्ण वाला अवयव है, और बाकी सभी अवयव क्या है इसका जीरो है, है ना, बाकी सभी अवयव क्या है? जीरो है। तो देखिए ध्यान से, तो यहाँ हो जाएगा ए, ये हो जाएगा जीरो जीरो, फिर जीरो बी जीरो, फिर जीरो जीरो सी। ठीक है, तो निकालना है A inverse equal to what, A inverse equal to what. ठीक है, तो देखिए ध्यान से यहाँ पे आप लोग, तो पहले हम लोग निकालते हैं इसका सारणिक। क्या निकालते हैं? सारणिक। ठीक है, तो देखिए तो लिखते हैं सारणिक ए, तो सारणिक ए क्या दिया हुआ है? डायगोनल मैट्रिक्स, है ना, diagonal matrix A A B C, तो याद कीजिए आप लोग को बताए थे कि जो आव्यूह विकर्ण आव्यूह रहेगा, है ना, जो आव्यूह विकर्ण आव्यूह रहेगा, है ना, उसका सारणिक निकालना बहुत ही इजी होता है, है ना, उसका सारणिक निकालना बहुत ही इजी होता है। हम लोग को क्या करना होता है, तो सिर्फ उसके विकर्ण वाले अवयव को गुना कर देते हैं, है ना, उसके विकर्ण वाले अवयव को क्या करते हैं, गुना कर देते हैं। तो देखिए इसके विकर्ण में क्या है, ए बी सी, तो अगर इसके विकर्ण वाला अवयव को गुना कर देंगे तो निकल जाएगा सारणिक ए। क्या निकल जाएगा, सारणिक ए, है ना। इसके विकर्ण वाला अवयव को गुना कर देंगे तो निकल जाएगा सारणिक ए, ठीक है। इसको गुना कर देते हैं ए बी सी, तो हो जाएगा आपका ए बी सी, क्या आ जाएगा, सारणिक ए आ गया आपका ए बी सी। तो चूंकि यहां लिख देंगे कि सारणिक A does not equal to zero, इसलिए ए Inverse का अस्तित्व है, ए Inverse का अस्तित्व है, अस्तित्व है। अब हम लोग निकाल लेते हैं, है ना, ए Inverse. देखिए या पहले निकाल लीजिए आप लोग, क्या निकालिएगा, adjoint of A, adjoint of A. तो देखिए adjoint of A, adjoint of A, ठीक है। तो बताइए ए का साइन, तो ए का साइन क्या होगा, प्लस। तो ए का कोफैक्टर निकालेंगे तो ए का है ना परी और ए का खरी छोड़ देंगे, ए का परी ए का खरी, है ना, ए का परी और ए का खरी छोड़ देंगे। तो बी गुना सी तो हो जाएगा बी सी माइनस जीरो गुना जीरो, जीरो गुना जीरो कितना हो जाएगा, जीरो। चलिए अब जीरो का ना, जीरो का तो जीरो का साइन क्या होगा, माइनस। तो इसका क्या करेंगे, इसका कॉलम और इसका रो छोड़ देंगे, इसका कॉलम और इसका रो छोड़ देंगे, कॉलम और रो, है ना, कॉलम और रो छोड़ देंगे तो कितना आएगा, जीरो गुना सी जीरो और माइनस जीरो आएगा, ठीक है। चलिए इसका साइन क्या होगा, प्लस, तो इसका कॉलम रो छोड़ेंगे, इसका कॉलम और रो छोड़ देंगे, जीरो गुना जीरो और माइनस जीरो गुना बी तो जीरो। चलिए तो ये निकल गया पहला रो का, है ना, पहला रो का। हम निकालते हैं दूसरा रो का, है ना, दूसरा रो का, तो जीरो का साइन क्या होगा, माइनस। चलिए इसका रो और इसका कॉलम छोड़ देंगे, इसका रो और इसका कॉलम, तो जीरो गुना सी जीरो और जीरो गुना जीरो तो कितना हो जाएगा, जीरो। चलिए अब बी का निकालेंगे, किसका निकालना है, बी का, तो इसका साइन क्या होगा, प्लस। तो बी का कॉलम और बी का रो छोड़ देंगे, बी का कॉलम बी का रो, बी का कॉलम बी का रो, है ना, बी का कॉलम बी का रो छोड़ देंगे तो ए गुना सी तो हो जाएगा ए सी और माइनस जीरो गुना जीरो तो हो जाएगा जीरो।
ठीक है। चलिए अब इस जीरो का साइन क्या होगा, तो माइनस, तो यहाँ भी आपका आएगा जीरो जीरो ही आएगा, ठीक है। चलिए इसका साइन क्या होगा, प्लस, इसके यहाँ भी आपका जीरो जीरो ही आएगा, इसका साइन क्या होगा, माइनस, तो इसका अभी आपका जीरो जीरो आएगा, खाली इसमें आएगा। देखिए सी, सी का साइन क्या होगा, प्लस, इसको हम लोग गुना करेंगे, इसका रो इसका कॉलम छोड़ देंगे, रो और कॉलम, रो और कॉलम, तो ए गुना बी तो ए बी, और जीरो गुना जीरो तो जीरो। तो देखिए ध्यान से आप लोग का आ गया, क्या आ गया, तो बी सी जीरो जीरो, फिर आ जाएगा जीरो ए सी जीरो, फिर जीरो जीरो ए बी, ठीक है। चलिए आप निकाल लेते हैं ए Inverse, तो ए Inverse, तो ए Inverse बराबर क्या होता है, वन बटे सारणिक A into adjoint of A, one बटे सारणिक A into adjoint of A. तो देखिए वन बटे सारणिक ए, तो सारणिक ए कितना है ए बी सी, सारणिक ए का मान कितना है ए बी सी, और adjoint ऑफ ए कितना आया है देख लीजिए आप ही लोग, बी सी जीरो जीरो, फिर यहाँ कितना zero A C zero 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 A B. तो देखिए आप लोग ध्यान से, तो ए Inverse बराबर है ना वन बटे ए बी सी को गुना करेंगे सब में, सब में गुना करना। देखिए तो यहाँ बी सी है और यहाँ ए बी सी है, तो बी सी बी सी करेगा तो क्या बचेगा, वन बटे ए बचेगा, ठीक है। चलिए जीरो हो जाएगा, जीरो से गुना करेंगे जीरो, जीरो से गुना करेंगे जीरो हो जाएगा, जीरो से गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, और ए बी सी है ना, ए वन बटे ए बी सी, वन बटे ए बी सी को गुना करेंगे ए सी में, तो ए सी ए सी कट जाएगा तो बचेगा बी, तो लिख देंगे वन बटे बी, वन बटे ए बी सी और गुना जीरो करेंगे तो हो जाएगा जीरो, फिर वन बटे ए बी सी गुना जीरो करेंगे तो हो जाएगा जीरो, वन बटे ए बी सी गुना जीरो करेंगे तो हो जाएगा जीरो, वन बटे ए बी सी गुना ए बी करेंगे तो ए बी ए बी कटेगा तो क्या हो जाएगा वन बटे सी, वन बटे सी, ठीक है, वन बटे सी। तो इसको हम इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं डायगोनल मैट्रिक्स वन बटे ए, वन बटे बी और वन बटे सी, है ना, यही होगा इसका आंसर, है ना। क्या लिख सकते हैं इसको, डायगोनल वन बटे ए, वन बटे बी, वन बटे सी, ठीक है। या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए ए Inverse बराबर डायगोनल, है ना, diagonal A inverse B inverse C inverse, ये जो है आपका एक तरह का फॉर्मूला आ गया, है ना, ये जो है आपका एक तरह का क्या आ गया, फॉर्मूला आ गया, है ना। ये भी ये जो है एक तरह का फॉर्मूला है, ये आप लोग से ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, है ना, ऑब्जेक्टिव में। तो अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछेगा तो कैसे बनाइएगा, अगर आप लोग से ऑब्जेक्टिव में इसको पूछेगा तो कैसे बनाइएगा, ऐसे बनाइएगा? नहीं, ऐसे नहीं बनाना है। देखिए कैसे बनाना है, देखिए आप लोग से है ना ऑब्जेक्टिव में कैसे पूछ सकता है, है ना, ऑब्जेक्टिव में कैसे पूछ सकता है। देखिए ध्यान से, है ना, इसको आप लोग वी वी आई मार लीजिएगा, वी वी आई, ठीक है, वी वी आई इसको मार लीजिएगा, ठीक है, व्हाट, है ना, इस तरह से आएगा ऑब्जेक्टिव कि यदि A equal to diagonal matrix, है ना, diagonal matrix one two three, तो A inverse equal to what. तो देखिए ध्यान से कैसे निकालेंगे ए इनवर्स, बहुत सिंपल है, हम इसका आंसर लिखिए, डायरेक्ट इसका आंसर लिखेगा ए इनवर्स, है ना, आप लोग लिखेगा इस तरह से, देखिए डायगोनल लिखेगा D I A G diagonal, और लिखेगा वन और बटे जो पहला अभी अब यहाँ पर क्या वन है तो वन दे दिए, फिर देखिए लिखेंगे वन और बटे दूसरा अभी अब क्या है टू है तो टू दे दिए, लिखेंगे वन बटे तीसरा अभी अब क्या है तीन है तो तीन दे देंगे। तो यही हो गया आपका आंसर कि ए इनवर्स बराबर डायगोनल, डायगोनल वन वन बटे दो वन बटे तीन, ठीक है, यही हो गया आपका आंसर। तो बच्चों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, आप लोग लाइक जरूर कीजिए, लाइक नहीं करते हैं, है ना, लाइक किया कीजिए। और इस वीडियो को अपने फैमिली में, अपने दोस्तों में, जहां भी पढ़ने वाले लोग हैं वहां ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, है ना, वहां ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।